हेलो स्टूडेंट्स, आज फिर मैं लेके आया हूँ आपके सामने एग्रीकल्चर के कुछ नए टॉपिक। लेकिन इससे पहले की टॉपिक शुरू किया जाए, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ, कमेंट करें और सभी को शेयर करें।
हेलो स्टूडेंट्स, आज जो टॉपिक लेके आया हूँ वो है गंदी बग, जिसका जूलॉजिकल नेम है Leptocorisa varicornis. सबसे पहले देखते हैं इसका classification. Phylum Arthropoda, class Insecta, order Hemiptera, sub order Heteroptera, family Coreidae, genus Leptocorisa और स्पीसीज वेरिकॉर्निस। ये इंसेक्ट मोस्टली पैडी के लिए जाना जाता है, लेकिन इसके अलावा ये ज्वार, बाजरा, मक्का, कोदो, सावा और दूसरी कई घासों पर भी ये सरवाइव कर सकता है। अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो यह इंसेक्ट विश्व में मलाया, म्यांमार, चाइना, बांग्लादेश सहित भारत में भी पाया जाता है और भारतवर्ष के लगभग सभी स्टेट्स में, स्पेशली आसाम, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, तमिलनाडु, उड़ीसा और केरल में ये सबसे ज़्यादा <clears throat> मिलता है। बात करते हैं इसकी Economic importance और Damage की। ये इंसेक्ट खेतों में जून के महीने में दिखाई देता है। जैसे ही वर्षा शुरू होती है, ये इंसेक्ट घास में अपने अंडे देना शुरू कर देता है। जैसे ही धान के पौधे उगते हैं, इंसेक्ट उन पर पहुंचता है। इस इंसेक्ट के एडल्ट और निम्फ दोनों ही नुकसान पहुंचाने वाले होते हैं, क्योंकि दोनों में पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं। उत्तर भारत की अगर बात करें तो यहाँ ये जून से लेकर अक्टूबर तक और दक्षिणी भारत में ये नवंबर से दिसंबर तक सक्रिय रहता है।
स्टार्टिंग में ये धान की जो कोमल पत्तियाँ होती हैं या जो स्टेम होता है उसका रस चूसना शुरू कर देते हैं, जिससे इसकी पत्तियाँ पीली पड़कर कमज़ोर हो जाती हैं और पौधों की बढ़वार रुक जाती है, वो छोटे रह जाते हैं। इन लीव्स पर फंगस का भी अटैक हो जाता है, इससे उन पर ब्राउन या ब्लैक कलर के स्पॉट पड़ जाते हैं। जब प्लांट्स में उसकी बालें निकलना शुरू होती हैं तो उन बालियों का ये रस जो है चूसना स्टार्ट कर देता है। ये वह समय होता है जब दाने पर मिल्की स्टेज होती है। जब धान में कौन सी स्टेज होगी? मिल्की स्टेज होती है, यानी कि दाने के अंदर जब दूध पड़ने का समय आता है, ये उस समय तो ये उस दाने का रस चूस लेते हैं। इससे दाना हल्का हो जाएगा और छिलके का जो रंग है दाने का वो सफ़ेद हो जाता है। जिस स्थान पर ये अपने माउथ पार्ट्स को चुभाते हैं रस चूसने के लिए, वहाँ पर ब्लैक फंगस लग जाएगा, जिससे उस स्थान का रंग ब्राउन या ब्लैक हो जाता है। जिस समय धान की फसल में मिल्की स्टेज होती है, यानी सितंबर से अक्टूबर तक, सबसे ज़्यादा नुकसान ये पहुंचाता है। ये नुकसान लगभग 20 से 30 प्रतिशत तक हो सकता है। अच्छा, इनकी बॉडी से एक विशेष प्रकार की बदबू आती है, एक बहुत ही बुरी स्मेल आती है। इसी वजह से इसको आसानी से पहचाना जा सकता है। और इनके शरीर से क्योंकि एक स्मेल आती है, इसीलिए इन्हें गंधी कीट भी कहते हैं, क्योंकि गंध हिंदी का शब्द है और उसी से बना है गंधी कीट, तो इसलिए इसको गंधी कीट के नाम से भी जाना जाता है। इसको लोकल भाषा में रेंथा, चुसिया, रैन्या इन नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं इसकी Life cycle की। तो इस इंसेक्ट की Life cycle में हमें तीन स्टेज दिखाई देती हैं, एग, निम्फ और एडल्ट। सबसे पहले एग देखते हैं। खेतों में धान की रोपाई के होने के बाद ही यह इंसेक्ट हमें खेत में दिखलाई देने लगता है। जुलाई अगस्त में फीमेल इंसेक्ट कॉपुलेशन के बाद धान की पत्तियों की लोअर सरफेस पर कतारों में अंडे देती है। ये जो एग होते हैं ये flat, rounded, light brown colour के होंगे। प्रत्येक रो में 10 से 20 एग होते हैं और एक स्थान पर इनकी जो संख्या है वो लगभग 40 तक होती है। एग का रंग बाद में ब्लैक हो जाता है और इसका आकार 1.2 मिलीमीटर से 0.8 मिलीमीटर होता है।
मौसम के अनुसार और टेम्परेचर के अनुसार ये लगभग एक सप्ताह में पककर फूटता है, जिससे कि लाइट कलर के निम्फ बाहर आते हैं। निम्फ स्टार्टिंग में ये निम्फ लगभग 1.8 मिलीमीटर लंबा होता है, जो कि 6 घंटे के अंदर ही बढ़कर 2 मिलीमीटर लंबा हो जाता है। ये रेंग कर चलते हैं और प्लांट्स की जो सॉफ्ट लीव्स होती हैं या उसकी स्टेम होती हैं उसका रस चूसना शुरू कर देते हैं। ये एडल्ट में बदलने के लिए पाँच बार मॉल्टिंग करते हैं। जब थर्ड मॉल्टिंग होती है तो उसके बाद से ही इनके शरीर में अगर हम देखें तो विंग्स लगभग दिखाई देने लगती हैं और जब कंप्लीट डेवलप लिम्फ हो जाता है तो यह 15 मिलीमीटर लंबा होता है। 14 से 20 दिनों में ये पूरी तरह से डेवलप होकर एडल्ट इंसेक्ट में बदल जाता है। एडल्ट इंसेक्ट की अगर देखें तो यह लगभग 16 मिलीमीटर लंबा और पतले शरीर वाला होता है। प्रारंभ में यानी स्टार्टिंग में इसका रंग हल्का धानी कलर का या हल्का पीला, थोड़ा सा लाल और जो बाद में ब्राउन कलर का हो जाता है। इनका सिर छोटा और लोअर सरफेस पर चार खंड की यानी फोर सेगमेंटेड बीक होती है। हेड के एंटीरियर पार्ट की ओर वन पेयर ऑफ एंटीनी पाई जाती है जो बॉडी से भी लंबे होते हैं और कलर इनका होता है रेड एंड ग्रीन। इनके मेटाथोरेक्स पर ग्लैंड्स होती हैं जिनसे गंध निकलती है, जिनसे स्मेल आती है। मेटाथोरेक्स में ही दो पेयर ऑफ विंग्स होते हैं जिसमें अगले जोड़ी जो विंग्स होते हैं उनका आधा भाग बहुत ही चमकीला होता है और पिछला आधा भाग एक मेम्ब्रेन जैसा होता है, झिल्ली की तरह होता है। इस प्रकार के पंखों को हेमीलिट्रा कहते हैं। याद रखिएगा, इस प्रकार के पंखों को हेमीलिट्रा कहते हैं। एडल्ट इंसेक्ट 12 दिन से 14 दिन के बाद कॉपुलेशन करते हैं और फीमेल इंसेक्ट 3 से 4 दिन के बाद, कॉपुलेशन के 3 से 4 दिन के बाद एग देना स्टार्ट करती है। मेल इंसेक्ट 33 दिन से 55 दिन तक जीवित रहती है और इनकी पूरी जो Life cycle है वो 21 से 31 दिनों में पूरा हो जाता है। इस तरह से एक वर्ष में इसकी कई जनरेशन पाई जाती हैं।
धान के खेत में चार से पाँच इसकी जनरेशन पूरी हो जाती हैं। इसके बाद जो एडल्ट इंसेक्ट है ये हाइबरनेशन दिखाएगा, शीत निष्क्रियता दिखाते हैं और इसमें जितने भी इसके निम्फ होंगे वो मर जाते हैं। अच्छा, दोबारा फिर से जब समर स्टार्ट होती है यानी फरवरी मार्च से ये फिर से एक्टिव हो जाते हैं और एक्टिव होकर जो आसपास की जो भी घास लगी हुई है खेत के उस पर सर्वाइव करना स्टार्ट कर देते हैं। अब बात करते हैं इसके control की। इसको control करने के लिए फिजिकल, मैकेनिकल और बायोलॉजिकल अलग-अलग तरह के control पाए जाते हैं। तो सबसे पहला जो सबसे सरल उपाय है वो ये है कि हमें साफ सफाई का ध्यान रखना होता है। हमारी फील्ड के आसपास जो भी घास उग रही हो उसको धान की फसल बोने से पहले ही उस घास को ख़त्म कर देना चाहिए, नष्ट कर देना चाहिए। इससे ये होगा कि उस पर जो भी इंसेक्ट सर्वाइव कर रहा होगा वो इंसेक्ट वहाँ से हट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। दूसरा काम कर सकते हैं मैकेनिकल में कि हम लाइट ट्रैप का यूज कर सकते हैं खेत के पास में, जिससे कि निम्फ और एडल्ट दोनों ही अट्रैक्ट हों और उसके बाद उनको नष्ट कर दें। तीसरा काम हो सकता है जो हम लोग कर सकते हैं वो ये कि जो भी पैडी की रेसिस्टेंस वैरायटीज़ हैं उनको ही उगाया जाए तो सबसे अच्छा रहेगा। लेकिन आप केमिकल अगर control में देखें, अगर किसी फसल पर इस इंसेक्ट का प्रकोप ज़्यादा है तो जो दवाइयाँ लिखी हुई हैं इन इन पेस्टिसाइड में से किसी भी की भी एक को दी गई मात्रा के हिसाब से प्रति हेक्टेयर की दर से अगर फसल पर हम डस्ट करें तो हमें निश्चित ही फ़ायदा मिलेगा। जैसे लिंडेन 1.3 परसेंट डस्ट 25 किलोग्राम, मालाथियान 5 परसेंट डस्ट को 30 किलोग्राम, थायोडान 4 परसेंट डस्ट को 20 किलोग्राम और कार्बारिल 10 परसेंट डस्ट को 20 किलोग्राम की दर से अगर हम प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करें तो निश्चित ही हमें यहाँ पर फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा इसके कुछ नेचुरल इनमीज भी होते हैं, जैसे मैंटिस, ये ऐसा इनमी है जो इंसेक्ट के निम्फ और एडल्ट दोनों को खाता है। इसके अलावा एडेलिया, ओमाटियस और कॉक्सिनेला। इसके साथ ही कुछ चिड़िया भी होती हैं जो गंदी बग को बड़े आराम से खाती हैं। ये एक बायोलॉजिकल control है। इस बायोलॉजिकल control के दौरान आपको किसी भी चीज़ के यूज करने की ज़रूरत नहीं रहती है। तो आज के लिए बस इतना ही, और फिर दोबारा अगली बार कुछ नए टॉपिक के साथ फिर आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।